नमस्कार, आप देख रहे हैं ANB News और मैं हूं आपके साथ काजल ठाकुर। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताते हैं जो कि सीधे बिहार से आ रही है। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज आपकी टीवी स्क्रीन पर। बिहार बोर्ड ने बारहवीं का रिजल्ट घोषित कर दिया है। आपको बता दें इस वक्त की बड़ी खबर, बी एस ई बी ने रिजल्ट जारी किया है। बिहार से बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर इस समय की जो सामने आ रही है। राज्य के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने जारी किया है। इस साल तेरह लाख छात्रों ने इंटरमीडिएट की परीक्षा दी थी तो उसका रिजल्ट आया है। जारी रिजल्ट केवल बोर्ड रिजल्ट की ऑनलाइन कॉपी है। जो रिजल्ट जारी है वो ऑनलाइन कॉपी है। स्कूल से ओरिजिनल मार्कशीट इसकी मिलेगी। अभी सिर्फ इसको ऑनलाइन तरीके से देखा जा सकता है। बिहार बोर्ड ने बारहवीं का रिजल्ट जारी कर दिया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपके सामने। जो छात्र थे, जो स्टूडेंट थे, लगातार इंतजार कर रहे थे, उनका इंतजार खत्म हो चुका है और उनका रिजल्ट आज आ चुका है। लेकिन बड़ी बात यह है कि रिजल्ट सिर्फ ऑनलाइन चेक किया जा सकता है, उसकी जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो स्कूल से ही उनको मिल पाएगी। तकरीबन तेरह लाख स्टूडेंट्स जिन्होंने इंटरमीडिएट की परीक्षा दी थी, आज उसका रिजल्ट आया है। कोरोना काल के चलते लगातार छात्रों का इंतजार बढ़ता चला जा रहा था, परीक्षाएं और ज्यादा प्रभावित हो गई थी, लेकिन अब छात्रों का इंतजार खत्म हुआ है। इस वक्त की बड़ी खबर बिहार से सीधे आपके सामने। तो महाराष्ट्र के कोविड अस्पताल में लगी आग से अब तक दस लोगों की मौत हो चुकी है। इस हादसे में हुए नुकसान का जायजा लेने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे मौके पर खुद पहुंचे, घटनास्थल पर खुद पहुंचे। इस दौरान सीएम ठाकरे ने मृतकों के परिवारों से माफी मांगी है। साथ ही हादसे के जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई किए जाने की बात कही है। उद्धव ठाकरे ने कहा है कि अगर इसमें किसी की अनदेखी होगी तो कार्रवाई जरूर की जाएगी। जिनकी मौत हुई है उनके परिवारों से मैं क्षमा मांगता हूं। फायर ब्रिगेड ने अच्छा काम किया है। कुछ लोग जो वेंटिलेटर पर थे उन्हें हम नहीं बचा पाए। अस्पताल के नीचे जो ऑफिस या दुकान थी वहां पर आग लगी और पूरे में फैल गई। उद्धव ठाकरे ने यह भी कहा कि पिछले एक साल से हम कोरोना से लड़ रहे हैं। पिछले साल जब कोरोना की शुरुआत हुई थी तब बेड नहीं थे, ऑक्सीजन की कमी थी, वेंटिलेटर नहीं मिल रहे थे। इस दौरान कई अस्पतालों को कोविड के इलाज के लिए अस्थायी रूप से अनुमति देनी पड़ी थी और इसी अस्पताल को भी अस्थायी रूप से अनुमति दी गई थी। आने वाली इकतीस मार्च को ये अनुमति खत्म होने वाली थी। तो आपको बता दें कि मुंबई में एक मॉल में आग लगने के बाद कोविड नाइन्टीन के दस मरीजों की मौत हो गई है और वहीं सत्तर अन्य मरीजों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है।
पूरे इलाके की अगर बात करें तो यहाँ पर एक मॉल है, ड्रीम्स मॉल जिसका नाम है, वो इमारत है, उसी के अंदर एक सनराइज अस्पताल है जहां पर आधी रात को आग लगी थी। अस्पताल चार मंजिला मॉल से ऊपर है और सबसे ऊपर वाली मंजिल पर अस्पताल है। आपको ये बता दें कि तकरीबन छिहत्तर मरीज उसके अंदर मौजूद थे, जिनमें ज्यादातर कोविड नाइन्टीन का इलाज करा रहे थे। दमकल की बीस गाड़ियां, पानी के पंद्रह टैंकर और एम्बुलेंस को घटनास्थल पर भेजा गया, लेकिन अभी तक आग पर काबू नहीं पाया गया है।
नौ की जान के साथ में खेलने का पाप महापालिका और Rakesh Wadhawan H D I L builder ने किया है। इस अस्पताल को ओसी नहीं थी, कोविड के नाम पर महापालिका ने इलीगल ओसी दी। फायर प्रोटेक्शन सिस्टम नहीं, हॉस्पिटल सेफ्टी सिस्टम नहीं, इमरजेंसी एग्जिट नहीं। पी एम सी बैंक का घोटाला करके एच डी I L ने अपनी बेटी के लिए अस्पताल बनाया था। नौ लोगों की जान के साथ खेलने वालों के खिलाफ।
उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य सचिव अमित मोहन इस समय प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, सीधे आपको सुनवाते हैं।
पैंतालीस से साठ वर्ष के लोगों के लिए भी किसी प्रकार की बीमारी इत्यादि के सर्टिफिकेट की कोई आवश्यकता नहीं होगी। पैंतालीस वर्ष से ऊपर का जो भी व्यक्ति है, चाहे वो शहरी क्षेत्र में रहता हो चाहे ग्रामीण क्षेत्र में रहता हो, वो एक अप्रैल से अपना वैक्सीनेशन करवा सकता है। और इसके लिए आप जो हमारे वैक्सीनेशन के केंद्र हैं जिनमें बुकिंग के लिए स्लॉट्स होते हैं, आप वहाँ पर बुकिंग भी करवा सकते हैं। बुकिंग करवा के आप वहाँ जा कर के अपने नियत दिनांक पर वैक्सीनेशन का कार्य करवा सकते हैं। और अगर किसी कारण से आप बुकिंग न करवा पाएँ तो आप केंद्र पर सीधे भी जा सकते हैं।
तो मुंबई के अस्पताल में जो आग लगी, दस लोगों की मौत अब तक उसमें हो चुकी है। सत्यप्रकाश सोनी संवाददाता हमारे साथ मुंबई से इस वक्त ज्यादा जानकारी के लिए लाइव जुड़ चुके हैं। सत्यप्रकाश, सबसे पहले वहां का अपडेट बताइए, क्योंकि बुरी तरीके से वहां पर आग लगी, बारह तेरह घंटे तक तो आग पर काबू नहीं पाया गया। क्या अब आग बुझ चुकी है, क्या उस पर काबू पा लिया गया है, क्या अपडेट है?
देखिए काजल, जिस तरह से मुंबई के भांडुप इलाके में एक ड्रीम मॉल हॉस्पिटल मॉल के अंदर बने हॉस्पिटल में अचानक आग लग गई। वो ये आग रात करीब पौने बारह बजे लगी थी, जिसके बाद मुंबई की आ, मुंबई पुलिस और तमाम फायर ब्रिगेड की टीमें करीब तेईस गाड़ियों को बुलाया गया। हालांकि बारह घंटे से ज्यादा हो चुके हैं, लेकिन अब तक आग पर काबू नहीं पाया गया, यानी कि अभी तक कूलिंग का काम जारी।
इस तरह से जानकारी मिल रही है। फायर ब्रिगेड ने साफ तौर पर बताया कि अब तक दस लोगों की मौत हुई है। दस लोगों की मौत का जो मामला है वो कहा गया है कि दम घुटने से भी है। इस पूरे मामले पर विपक्ष भी एक तरफ आक्रामक है, वहीं महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे खुद मौके पर जाकर लोगों से माफी मांगी है और कहा है कि इस तरह की कार्रवाई करने वाले के ऊपर सख्त कार्रवाई की जाएगी और उन्होंने मृतक परिवार को पांच पांच लाख देने का भी ऐलान किया है।
सत्यप्रकाश, वजह क्या बताई जा रही है आग लगने की?
देखिए, इस पूरे मामले पर फायर ब्रिगेड भी अभी पूरी तरह से साफ नहीं हो पाया है। मुंबई महानगर पालिका की महापौर ने भी साफ कर दिया है कि आग लगने का कारण अभी तक नहीं आ, लग पाया है, लेकिन लिहाजा यह बताया जरूर जा रहा है कि माना जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट से ड्रीम मॉल के पहले मंजिल पर पहले आग लगी थी, उसके बाद उसके धुएं जो लगातार उठने लगे, फिर वो हॉस्पिटल में धुएं की वजह से दम घुटने से लोगों की मौत हुई है। लेकिन जो आग लगने का कारण है वो स्पष्ट तरीके से फायर ब्रिगेड अभी नहीं, फिलहाल ये जांच का विषय इसी बात कर रही है।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए। तो मॉल के अंदर कोविड अस्पताल बना था जहां पर तकरीबन छिहत्तर मरीज थे जिनका इलाज कोविड नाइन्टीन का चल रहा था। वहां पर आग लगी है, दस लोगों की मौत अब तक इस पूरे मामले में हो चुकी है। हालांकि सीएम उद्धव ठाकरे माफी मांग चुके हैं और मृतकों के परिजनों के लिए मुआवजे का ऐलान भी कर चुके हैं, लेकिन उन लोगों की जान जा चुकी है और ये सिर्फ इसलिए हुआ था क्योंकि अवैध तरीके से अनुमति उस अस्पताल को दी गई थी। दस लोगों की मौत अब तक इस पूरे मामले में हो चुकी है। सियासत लगातार गरमाई हुई है। BJP इस मामले को लेकर हमलावर है। BJP का साफ तौर पर कहना है कि आखिरकार उस अस्पताल को अनुमति क्यों दी गई और एक मॉल के अंदर, वो भी चौथी बिल्डिंग पर वो अस्पताल बनाया गया था, उसको अनुमति आखिरकार कैसे दी गई। और इस तरह के कई ऐसे हॉस्पिटल हैं। BJP नेताओं का तो ये भी कहना है कि महाराष्ट्र के अंदर कई ऐसे हॉस्पिटल हैं जो कि बिना किसी अनुमति के चल रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ सरकार की और प्रशासन की मिली भगत से चल रहे हैं। ये खामियाजा यहाँ पर आज दस लोगों को भुगतना पड़ा है। तकरीबन बारह तेरह घंटों से ज्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन अभी तक आग पर काबू नहीं पाया गया है। तस्वीरें जो हम आपको दिखा रहे हैं ये उसी मॉल की तस्वीरें हैं, मुंबई की तस्वीरें। ये देखिए किस तरीके से वहां पर आग लगी, पूरी बिल्डिंग में आग लगी हुई है। मॉल के सबसे नीचे कोई दुकान है, उसमें से आग की शुरुआत हुई थी, जिसके बाद आग पूरे मॉल में धीरे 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 फैल गई और हॉस्पिटल के अंदर जो मरीज थे, हालांकि उनमें से कुछ मरीजों को बचा लिया गया है, तकरीबन सत्तर लोगों को बचाया गया है, लेकिन दस लोगों की मौत अब तक हो चुकी है। कोशिशें लगातार की जा रही हैं आग पर काबू पाने की, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो पाया है। मुख्यमंत्री खुद वहां पर पहुंचे हैं, घटनास्थल का जायजा लिया है, कैसे हालात वहां पर हैं, और लगातार एम्बुलेंस को बुलाया जा रहा है। वहां पर फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां वहां पर मौजूद हैं, पानी के कई टैंकर वहां पर मौजूद हैं, लेकिन आग पर अभी भी काबू नहीं पाया गया है। आग की लपटें लगातार उठती जा रही हैं। महाराष्ट्र की सरकार पर सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि अवैध तरीके से अनुमति इस हॉस्पिटल को दी गई थी और अब से नहीं बल्कि तब से जब कोरोना की शुरुआत हुई थी उस समय इस हॉस्पिटल को अनुमति दे दी गई थी, क्योंकि उस समय बेड की कमी थी, इमरजेंसी बहुत ज़्यादा थी, मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती चली जा रही थी। जिस स्थिति में इस अस्पताल को अनुमति दी गई थी अवैध तरीके से और ये अस्पताल लगातार चल रहा था, लेकिन अब विपक्ष में बैठी BJP का महाराष्ट्र को लेकर कहना है कि इस तरह के तमाम हॉस्पिटल मुंबई में हैं जो कि लगातार चल रहे हैं बिना किसी अनुमति के। ऐसे तमाम अस्पताल हैं जो कि लगातार चल रहे हैं बिना किसी अनुमति के, उनकी कोई अनुमति नहीं है और कभी भी ऐसा हादसा हो सकता है। हालांकि इस तरह के आग लगने के कई मामले पहले भी सामने आ चुके हैं। दिल्ली में भी कई बार इस तरह से हुआ था, एक कारखाने में आग लगी थी, तकरीबन तीस चालीस लोगों की मौत वहां पर हुई थी। उसके बावजूद सबक नहीं लिया जाता है, चाहे दिल्ली की बात हो या फिर मुंबई की बात हो, लापरवाही बरती जाती है। हालांकि सरकार की तरफ से आश्वासन पूरा दिया जा रहा है कि जो भी इसके लिए जिम्मेदार होगा उसको सजा दी जाएगी, सख्त से सख्त कार्रवाई उस पर की जाएगी। तो महाराष्ट्र के कोविड अस्पताल में आग लगी है, दस लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। लगातार उन लोगों को बचाने का सिलसिला अभी भी जारी है, कोशिशें लगातार जारी हैं, आग बुझाने की कोशिशें लगातार की जा रही है। आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि बारह से तेरह घंटे का वक्त गुजर चुका है। वहां पर तकरीबन तीस फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौजूद हैं, आग को बुझाने की पूरी कोशिश की जा रही है, पानी के टैंकर मौजूद हैं, पूरी कोशिश की जा रही है, लेकिन अभी तक आग को कंट्रोल नहीं किया गया है। तो आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि किस कदर वो आग, कितनी भीषण वो आग वहां पर लगी है, किस तरीके से लोगों को बचाने की कोशिशें वहां पर लगातार की जा रही हैं, लेकिन अभी तक कंट्रोल नहीं पाया गया है और लगातार लोगों को बचाने की कोशिशें चल रही हैं। इसीलिए सीएम भी वहां पर पहुंचे। ये सिर्फ हॉस्पिटल की बात निकलकर सामने आ रही है कि एक हॉस्पिटल था जहां पर कोविड का इलाज कुछ लोग करा रहे थे, जिनमें से दस लोगों की अभी तक मौत हो चुकी है। तमाम लोग ऐसे हैं जिनको हॉस्पिटल लेकर गया, तकरीबन सत्तर जो मरीज हैं हॉस्पिटल के बताए जा रहे हैं, उनको इलाज के लिए ले जाया गया है। उनके अलावा और भी कई लोग हैं, तो लोगों को बचाने का राहत बचाव कार्य लगातार जारी है। लेकिन सवाल अब यही उठता है कि इस तरह के हॉस्पिटल को अनुमति नहीं देनी चाहिए थी, अवैध तरीके से हॉस्पिटल चल रहे थे। वैसे ही महाराष्ट्र सरकार तो घोटालों में के आरोप लगातार लग रहे हैं BJP की तरफ से। एंटीलिया से मामला शुरू हुआ था, गृह मंत्री उसमें फंसे, गृह मंत्री पर लगातार आरोप लग रहे हैं पैसों की उगाही को लेकर, और उगाही सिर्फ इस तरीके से नहीं, वो उसी तरीके से होती थी। पुलिस वालों से कहा जाता था, सचिन वाजे से कहा जाता था कि होटल, बार, रेस्टोरेंट यहाँ से उनके लिए पैसे इकट्ठे करें। तकरीबन सौ करोड़ रुपए उनको हर महीने चाहिए थे। एक बार फिर से महाराष्ट्र की सरकार पर सवाल खड़े हो गए हैं।
और इस मुद्दे पर डिबेट करने के लिए हमारे साथ प्रीति दुबे BJP का पक्ष रखेंगी, बहुत स्वागत है आपका। और रत्नाकर जी कांग्रेस का पक्ष रखेंगे, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले रत्नाकर जी, आपकी प्रतिक्रिया चाहिए। दस लोगों की मौत अब तक हो चुकी है, बारह से तेरह घंटे का वक्त गुजर चुका है, लेकिन आग पर काबू नहीं पाया गया है।
देखिए, सबसे पहले तो मैं उस अग्निकांड में जितने भी लोग मारे गए हैं उनके परिवार वालों के प्रति मेरी पूरी सहानुभूति है और ईश्वर से मेरी प्रार्थना है कि उनको इस दुख की घड़ी में सहने की शक्ति दें।
हम्म
<clears throat> दूसरी बात, जैसा आपने पूछा कि ये आग में अभी भी काबू पाया नहीं जा, जा, जा चुका है, तो मैं <clears throat> यही कहूँगा कि आग बहुत बड़ी लगी हुई थी, क्योंकि मॉल के अंदर आग लगी हुई थी जहाँ पे तकरीबन एक हज़ार के करीब दुकानें थी, तो आग बहुत बड़े हिस्से में लगी हुई थी और आग को करीब बीस दमकल की गाड़ियां वहां पे पहुंची और आग बुझाने की अभी भी कोशिश कर रही हैं, जिसमें तकरीबन दस लोगों के करीब जो है लोगों की मौत भी हो चुकी है। और रही बात हॉस्पिटल में, जो sunrise hospital third floor floor पे है और मॉल के अंदर ही स्थित है, तो मैं उसके बारे में कुछ बताना चाहूँगा कि इस हॉस्पिटल को हम लोग पिछले साल हमने <clears throat> conditional ओ सी दिया था, जिसके तहत आपको भी ज्ञात होगा और लोगों को भी ज्ञात होगा कि बहुत सारे केसेस मुंबई के अंदर पिछले साल इस समय आए थे, जिसमें हम लोगों के पास था।
आप इस बात का जवाब दें उससे पहले एक मिनट एक मिनट आप इस बात का जवाब दें उससे पहले मैं ही एक सवाल पूछ लेती हूँ। और सवाल यह है कि चौथी बिल्डिंग पर हॉस्पिटल बताया जा रहा है, क्या उस जगह पर हॉस्पिटल को अनुमति देना सही समझा सरकार ने? कभी भी कोई भी हादसा हो सकता था वहां पर।
जी, उसी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ कि पिछले साल का जो है इस समय कोरोना पीरियड था, उस समय बहुत तेजी से, चूंकि मुंबई एक बहुत ही घनी आबादी है, प्रति वर्ग मीटर यहाँ की जनता जो है देश में सबसे ज्यादा लोगों की संख्या है, तो यह एक बहुत घनी आबादी है, इसलिए यहाँ पे हॉस्पिटल्स जितनी अवेलेबिलिटी थी हम लोगों ने अपने एंड से पूरा इंतजाम किया ताकि लोगों को कोरोना का ट्रीटमेंट प्रॉपर मिले।
हाँ। हम्म
लेकिन चूंकि यह महामारी इतनी भयंकर थी कि आ, लोगों को बहुत ते, तेजी से संक्रमित करती गई, तो इस इस सिचुएशन में हम लोगों ने कुछ आ, ऐसे भी हॉस्पिटल्स बनाए जगहों पे जहाँ पे कि हमें लग रहा था कि इन लोगों का जान बचाना सबसे पहली प्राथमिकता होनी चाहिए, तो वहां पे हमने कंडीशनल ओ सी दिया।
सर ठीक है ठीक है, इसी बात को आपके आगे बढ़ाएंगे। एक ब्रेक के लिए यहाँ पर रुकना होगा, छोटा सा ब्रेक यहाँ पर लेते हैं, ब्रेक के बाद जल्द वापस लौटेंगे।
ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका। तो मॉल के अंदर जो आग लगी है, दस लोगों की मौत अब तक उसमें हो चुकी है। प्रीति दुबे जी, अगला सवाल मेरा आपसे होगा क्योंकि BJP लगातार महाराष्ट्र की सरकार पर सवाल उठा रही है।
तो सवाल नहीं उठा रहे हैं, हम तो ये पूछ रहे हैं कि आज ही आपने देखा होगा कि जो मुंबई की मेयर है किशोरी पेडनेकर जी, जो शिवसेना से ही हैं, उन्होंने आश्चर्य जताया है कि एक मॉल में अस्पताल कैसे चल रहा था और हमको उसकी जानकारी नहीं है। आप ये देखिए कि कितनी बड़ी गैर जिम्मेदाराना हरकतें हो रही है मुंबई के अंदर, और अगर यहाँ की मेयर को ही पता नहीं है कि ड्रीम मॉल में अस्पताल खुला हुआ है, और अभी पता चलता है कि एक साल पहले ही उसे कंडीशनल ओ सी दी गई थी, जिसके तहत यहाँ पे कोविड अस्पताल का परमिशन दिया था। तो जब कोविड अस्पताल का परमिशन होता है तो वो सरकार के परमिशन के बिना तो कोविड अस्पताल कहीं खुल नहीं रहे हैं, और बी एम सी का पूरा का पूरा उसको नॉर्म फॉलो करना पड़ता है, तब जाके वहां पे अस्पताल खुलते हैं। अस्पताल वो भी चौथे मंजिल पे। आप ये देखिए कि मुंबई में जो हालात है, एक तो पुलिस तंत्र पूरी तरीके से फेल है, पुलिस तंत्र इस तरीके से कार्रवाई कर रही है कि हर काम हर चीज में ये जो घोटाले हैं वो दिखाई दे रहे हैं, उसका असर अब हमने आम जनता पे भी दिखाई दे रहा है।
जी हम्म ठीक है रत्नाकर जी, BJP का कहना है कि हॉस्पिटल अगर था भी तो किसी को पता ही नहीं था, इतना साइलेंट तरीके से हॉस्पिटल बनाने की जरूरत क्या पड़ी?
और आम जनता।
नहीं नहीं, प्रीति जी जो बात कह रही हैं शायद उस बात में इनको आधी बात की जानकारी है, पूरी बात मैं बता दूं आपको।
हम्म
<clears throat> उसमें जो मॉल के अंदर सनराइज हॉस्पिटल जो कंडीशनल उसको ओ सी दिया गया था, उस समय मैं पहले भी बता चुका हूं कि जब कोरोना की महामारी आई थी तो बहुत तेजी से यह महामारी लोगों को संक्रमित कर गई, जिसमें कि बहुतायत लोग कोरोना संक्रमित हुए। और उस समय हमारे पास सुनिए, एक मेरी मेरी पूरी बात कर लेने दीजिए, आपके मेरी जी जी मेरी बात पूरी कर लेने दीजिए, आपको प्रश्न का जवाब उसमें उसमें ही मिल जाएगा जी।
कितना समय हो गया उस उस हॉस्पिटल को, उस हॉस, उस हॉस्पिटल को कितना समय हो गया वहां पर? रत्नाकर जी, कितना समय हो गया उस हॉस्पिटल को वहां पर? ठीक है ठीक है ठीक है, बोलिए बोलिए।
तो ये जो कोरोना महामारी उसमें बहुतायत लोग संक्रमित हुए, जिसमें हमारे पास हॉस्पिटल्स की कमी हो गई, जिसकी वजह से हम लोगों ने कुछ ऐसे स्थान को, कुछ ऐसे प्लेसेस को टेम्पोररी हॉस्पिटल कन्वर्ट किया है, टेम्पोररी हॉस्पिटल बनाया, जिसमें एक सनराइज हॉस्पिटल भी था, जिसमें हमने कंडीशनल ओ सी दिया था। लेकिन एक ही समझिए कि जो हम लोगों ने कंडीशनल ओ सी दिया था उसके तहत वहां पे कोरोना पेशेंट का ट्रीटमेंट चल रहा था, लेकिन कोरोना केसेस कम होने के बाद भी उस कंडीशन को फॉलो नहीं किया गया, ये सनराइज हॉस्पिटल ने नहीं किया। इसकी जांच जो है मुंबई के मेयर ने कहा है कि हम पूरी तरीके से इसकी जांच करेंगे और कंडीशन जो नहीं फॉलो किया गया है, जो दोषी है उसमें उसमें पूरी तरह से कार्रवाई करेंगे।
मुंबई की मुंबई की मेयर मुंबई की मेयर का बयान मैं अभी कुछ देर पहले पढ़ रही थी, उनको तो खुद नहीं पता वहां पर हॉस्पिटल चल रहा है, उनको तो खुद नहीं पता इस बात का।
देखिए, मैं उनके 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 बयान को तो मैं सुना नहीं, लेकिन मैं आपके अपने सरकार के बारे में मैं जो सीएम साहब ने हमारे कहा है मैं उसके बारे में भी बता दूं कि उस, उसकी पूरी जांच की जाएगी और जांच में जो भी लोग दोषी हैं उसको उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
हम्म वो ठीक है, वो वो ठीक है, लेकिन ऐसा कैसा हॉस्पिटल, वो ठीक है, लेकिन ऐसा कैसा हॉस्पिटल जो जिस जगह पर है वहां की मेयर को ही उस बात की खबर नहीं है कि यहाँ पर कोई हॉस्पिटल भी है।
और फौरिया और फौरिया
वो आज बोल रही है कि मुझे तो पता ही नहीं था इस बात का।
देखिए, मैं उनकी बातों पे कमेंट नहीं करना चाहूंगा, शिवसेना के मेयर के बातों पे कमेंट नहीं करना चाहूंगा।
हाँ,
मैं उद्धव ठाकरे जी की बात कहना चाहूंगा कि उद्धव ठाकरे ने जी अभी फौरिया तौर पे उन्होंने कहा है कि मुंबई में जितने भी हॉस्पिटल्स हैं उन हॉस्पिटल्स का सेफ्टी ऑडिट किया जाए, जिससे कि वहां पे यह इंश्योर किया जा सके कि वहां पे कुछ भी इस तरह का आगे भविष्य में घटना ना हो। ये माननीय मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी ने कहा है।
मानते हैं गलती हुई है सरकार से, मानते हैं गलती हुई है,
देखिए, ये एक एक एक, एक घटना हुई है, घटना के पीछे जो लोग भी दोष दोषी हैं जो लोग भी दोषी हैं उनके ऊपर जांच होगी और जांच के बाद कार्रवाई की जाएगी, ताकि मुंबई में कहीं भी अगर कंडीशनल ओ सी किसी भी हॉस्पिटल को दिया गया है तो वो उसका दुरुपयोग ना करे और दुरुपयोग करके किसी इस तरह की घटना को घटना ताकि भविष्य में ना हो, इस तरह से प्रिकॉशन लिया जाएगा।
आ, एकदम एकदम अवैध तरीके से अनुमति दी गई, मानते हैं गलती हुई है,
नहीं नहीं, अवैध तरीके से अनुमति नहीं दी गई। देखिए, मैं आपको पहले फिर भी बताना चाहता हूँ, कंडीशन देखिए, वो मेयर जी, उनकी मेयर जी की बातों के मैं उसके ऊपर मैं टिप्पणी नहीं करना चाहता हूं, लेकिन वह अवैध तरीके से उनको उनको परमिशन नहीं दिया गया था, ऐसा नहीं है।
किसी को पता ही नहीं था तो इसको क्या समझे? अच्छा ये बताइए, किसी को पता ही नहीं था तो फिर इसको क्या समझे? हम्म
कंडीशनल उनको ओ सी दिया गया था। पिछले साल जब कोरोना महामारी बहुत तेजी से बढ़ रहा था उस समय हमारे पास हॉस्पिटल नहीं थे, उस समय हम लोगों ने दिया था उनको परमिशन।
ठीक है प्रीति दुबे जी, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था इसीलिए उस हॉस्पिटल को चालू कराया, इसीलिए उस हॉस्पिटल को अनुमति दी, कोई ऑप्शन नहीं था उनके पास इसलिए।
आप ये बताइए कि इसी महाराष्ट्र में हम देख रहे हैं जब घोटाले सामने आ रहे हैं, छह सौ करोड़, आठ सौ करोड़, हजार करोड़, ये सारी चीजें लग्जरी गाड़ियों में जो हमारे संदिग्ध अपराधी हैं वो घूम रहे होते हैं, तो क्या इनके पास ऑप्शन नहीं है? आज आप सोचते हैं कि महाराष्ट्र की जनता कितनी लाचार हो चुकी है कि जो राज्य सरकार चल रही है, राज्य सरकार में अपने में ही कोई संबंधित कोई बातचीत नहीं होती है। आज शिवसेना की मेयर का ये जो बयान है कि मुझे पता ही नहीं है कि वहां पे हॉस्पिटल चलता है, तो आप बताइए कि कंडीशनल ओ सी दे के किसी अस्पताल को चालू करवाया जाता है तो क्या बिना किसी बी एम सी के नॉर्म्स के चालू करवाया गया होगा? और आज जो दस लोगों की मौत डिक्लेयर की जा रही है, अभी तो पता नहीं कितनी मौतें हुई होंगी, यहाँ तो सिर्फ डिक्लेयर दस लोग बताए जा रहे हैं, क्या उनकी जिंदगी हम वापस ला सकते हैं?
क्या इनकी माफीनामे से, क्या उद्धव जी ने जो माफी मांगी है, क्या उन लोगों की जान बचाई जा सकती है? आज उन्होंने राज्य सरकार पर विश्वास करके कोविड सेंटर गए थे, क्या वो अपने अपने घरों में रहते तो क्या उनकी मौत होती? आज ये जनता सवाल पूछ रही है, ये BJP सवाल नहीं पूछ रही है, महाराष्ट्र की जनता सवाल पूछ रही है कि उनका अपराध क्या था।
जवाब दीजिए रत्नाकर जी।
काजल जी, मैं इनको यही जवाब देना चाहूंगा। ये कह रही हैं कि इतनी लाचारगी है, ठीक है, हमने हमने तो अपनी गलतियों को स्वीकार करते हुए उसको क्या करना है सुधार करने का पूरी प्रयास करते हैं। और उद्धव ठाकरे जी ने भी बोला है कि अगर सेफ्टी ऑडिट तुरंत इमीडिएटली कराया जाए सारे हॉस्पिटल्स में, ताकि पता चल सके।
जिंदगियां तो वापस नहीं आ जाएंगी ना, लेकिन जिंदगियां तो वापस नहीं आ जाएंगी।
हाँ, मैं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ मेरी बात पूरी कर लेने दीजिए। तो सेफ्टी मेजर्स जितने भी हैं ऑडिट कराया जाएगा और भविष्य में इस तरह की घटनाएं नहीं हो इसका पूरा ख्याल रखा जाएगा। लेकिन मैं इनसे पूछना चाहता हूँ प्रीति जी से कि भारतीय जनता पार्टी उस समय कहाँ थी जब चार घंटे के अंदर माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने लॉकडाउन कर दिया था संपूर्ण देश में, और जहाँ पे लोग फंसे हुए थे सैकड़ों की संख्या में लोग रास्तों में पंद्रह पंद्रह सौ किलोमीटर पैदल अपने घरों को पहुंचे, रास्ते में कितनी जिंदगियां जो है दम तोड़ चुकी, उसके बारे में आप कुछ बताएंगी? वो लाचारगी तभी कहाँ गई थी?
मौत को मौत से नहीं तोल सकते रत्नाकर जी, रत्नाकर जी मौत को मौत से नहीं तोल सकते आप।
अनप्लान्ड लॉकडाउन जो किया गया था आपके यहाँ। देखिए, मैंने पहले भी कहा है
जो हुआ है जो हुआ है वो सबके सामने है, जो हुआ है वो सबके सामने है। और अगला सवाल भी मेरा आप सुनिए, मेरा सवाल यह है कि BJP का कहना है कई और ऐसे हॉस्पिटल हैं मुंबई में जो कि इसी तरीके की अनुमति से चल रहे हैं, पता नहीं कौन कौन सी जगह पर।
कि आरोप लगाना अच्छी बात है, आरोप लगा के हमको जरा लिस्ट भी भेज दीजिए, हम लिस्ट में उसमें इंक्वायरी करके हम पता करेंगे।
हाँ,
अगर कहीं भी अवैध किसी भी तरह का इस तरह का काम चल रहा है तो हम निश्चित रूप से उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे। भारतीय जनता पार्टी हमें लिस्ट बताए, हम उसके ऊपर कार्रवाई जरूर करेंगे। और इस तरह का जो भी चीज हो रहा है जी बिल्कुल बिल्कुल, अभी उद्धव ठाकरे जी ने बोला कि हम हर जगह ऑडिट कराएंगे, सारे हॉस्पिटल्स में जहाँ पे हॉस्पिटल ऑपरेट हो रहे हैं वहां पे हम ऑडिट कराएंगे और देखेंगे कि चीजें जो नॉर्म्स के हिसाब से चल रही हैं कि नहीं चल रही हैं।
महाराष्ट्र की सरकार ने सबक लिया है, महाराष्ट्र की सरकार ने सबक लिया है ना। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो महाराष्ट्र में एक मॉल है जिसके अंदर हॉस्पिटल बनाया हुआ था, उसको अनुमति दे दी गई थी, वो भी उस समय जब कोविड नाइन्टीन की शुरुआत हुई थी, महाराष्ट्र की सरकार ने दी थी। अब उसमें आग लगने से दस लोगों की अब तक मौत हो चुकी है, लेकिन आग पर काबू अभी तक नहीं पाया गया है। देखते रहिए Anb News. नमस्कार।